छत्तीसगढ़ के पंचायत सचिवों के शासकीयकरण का रास्ता खुलता दिख रहा है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने पंचायत सचिवों को नियमित करने के लिए एक बड़ी घोषणा की है। मुख्यमंत्री साय ने कहा है कि प्रदेश पंचायत सचिव संघ की शासकीयकरण की मांग को पूरा किया जाएगा और इसके क्रियान्वयन के लिए कमेटी का गठन किया जाएगा। इस घोषणा के बाद संघ के पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री का आभार गजमाला से किया। मुख्यमंत्री साय ने रविवार को राजधानी रायपुर के सरदार बलबीर सिंह जुनेजा इंडोर स्टेडियम में पंचायत सचिव दिवस के अवसर पर प्रदेश पंचायत सचिव संघ छत्तीसगढ़ द्वारा आयोजित सम्मान समारोह में शिरकत किए थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार पंचायत सचिवों के हितों का पूरा ध्यान रखती है। सरकार बनते ही पंचायत सचिवों की अपेक्षाओं को पूरा किया जाएगा। बता दें कि इसके पहले मार्च 2022 में पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी पंचायत शिक्षा कर्मियों के नियमितीकरण के बाद पंचायत सचिवों के नियमितीकरण को लेकर मुख्य सचिव स्तर की कमेटी गठित करने की घोषणा की थी। मुख्यमंत्री के आश्वासन के बाद में ये मामला ठंडे बस्ते में चला गया था। पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान नियमितीकरण नहीं होने के चलते पंचायत सचिवों में पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार के खिलाफ रोष भी था। देखा जाए तो प्रदेश के ग्यारह हजार छह सौ चौसठ पंचायत सचिवों को शासकीयकरण का सीधा फायदा होगा। पंचायत सचिव बहुत लंबे समय से नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। मुख्यमंत्री साय ने कहा कि उन्होंने स्वयं भी पाँच साल पंच और निर्विरोध सरपंच रहकर जनता की सेवा की है। उन्होंने बताया कि देश का विकास पंचायतों में निहित है और केंद्र या राज्य की सभी योजनाओं का क्रियान्वयन पंचायतों के माध्यम से ही होता है। सरपंच और सचिव के हाथों में ग्राम के विकास की चाबी होती है।
तो मैं ये कहना चाहता हूं कि सरपंच बने ले आगे का रास्ता बहुत खुल जाते और सचिव के पत्नी मन घलो कैबिनेट मंत्री बन जाते हैं। तो ये ऐसा ये जगह है पंचायत, वास्तव में ये देश के विकास पंचायत में ही नहीं थे। आज छह लाख से ज्यादा गांव हमार ये देश में है और चाहे वो भारत सरकार की योजना हो चाहे प्रदेश सरकार की योजना हो, क्रियान्वयन तो पंचायत में ही होते ना। और ओकर लिए मेन पंचायत में दो ही जन जिम्मेदार होते हैं, एक तो सरपंच और दूसरा सचिव। ये दोनों के हाथ में ही पंचायत के पूरा डेवलपमेंट के बागडोर रहते। तो ये तो हमारे मोदी की गारंटी में है ना, एला घोषणा करना थोड़े पड़ी।
घोषणा करना नहीं पड़े, ये हमारे मोदी के गारंटी में है।
तो चलिए देख लेते हैं कि अगर पंचायत सचिवों का नियमितीकरण हो जाता है तो उन्हें क्या सुविधाएं मिलेगी और अभी उन्हें क्या सुविधाएं मिलती हैं। तो बात करें अभी की, तो ग्राम पंचायत सचिवों को एक कैलेंडर वर्ष में 25 दिवस अर्जित अवकाश, 12 दिवस आकस्मिक अवकाश की पात्रता है। सचिवों को अभी वरिष्ठता के आधार पर 25 से पैंतालीस हजार रुपये तक वेतन मिल रहा है। 15 वर्ष से अधिक से कार्यरत सचिव को 40 से पैंतालीस हजार तक वेतन मिल रहा है। शासकीयकरण होने के बाद क्या सुविधा मिलेंगी आपको बताते हैं। तो सरकारी कर्मचारियों की तरह टीए डीए की पात्रता होगी। नवीन पेंशन योजना समेत सरकारी सुविधाओं और समय-समय पर वेतन वृद्धि का लाभ मिलेगा। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की इस घोषणा पर डॉक्टर रमन सिंह ने भी उनकी सराहना की है। तो मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय के इस फैसले को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।